जय हिंद। तो चलिए आज हम आपको लेकर क्या है DiGi शक्ति पोर्टल का ऑफिशियल वेबसाइट है।
यहाँ पे आप देखेंगे कि DiGi शक्ति पोर्टल पर आप Registered हैं कि नहीं हैं। तो चलिए दिखाते हैं आपको।
सर्वप्रथम हम यहाँ पे जो थ्री लाइन है यहाँ पे हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। यहाँ पे लीजिए क्लिक कर दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, छात्र कॉर्नर, छात्र कॉर्नर पे क्लिक करेंगे। छात्र कॉर्नर पे क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है क्लिक करें, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ठीक है, क्लिक करने के बाद हमारा क्या है, यूनिवर्सिटी बोर्ड सोसाइटी परिषद। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, हमारा जो रहेगा यूनिवर्सिटी बोर्ड रहेगा उस पर हम क्लिक करेंगे। ठीक है, तो हम लोग का वेबसाइट क्या है, जो हम लोग का क्या यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी हम लोग का है board of technical education Uttar Pradesh. यहाँ पे हम क्लिक कर दिए हैं। तो चलिए देखिए, हमारे पास एक स्टूडेंट का एनरोलमेंट नंबर है, वहाँ पे हम स्टूडेंट का एनरोलमेंट नंबर फिल करते हैं और यहाँ पे हमें क्या भरना है, यहाँ पे हमें कैप्चा भरना है। तो चलिए कैप्चा भरते हैं। कैप्चा देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब सर्च करते हैं। सर्च करने के बाद देखेंगे नीचे कि इसका DiGi पोर्टल पर Registered है कि नहीं। देखिए ये ऑलरेडी Registered है। ठीक है, देखिए यहाँ पे दिखा रहा है ये है। ठीक है, यहाँ पे दिखा दिया कि DiGi शक्ति पोर्टल पर आप पहले से ही नामांकित हैं। ठीक, अब बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ किस प्रकार करेंगे, यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर दूसरा भरेंगे, उसके बाद देखेंगे कि वो Registered है कि नहीं। तो चलिए दूसरा, यहाँ पे दूसरा भरते हैं एनरोलमेंट नंबर, दिखाते हैं आपको ये लड़का Registered है कि नहीं है। तो चलिए देखिए यहाँ पे हम दूसरे स्टूडेंट का यहाँ पे एनरोलमेंट नंबर फिल कर दिया है। एनरोलमेंट नंबर फिल करने के बाद हमें क्या करना है, कैप्चा डालना है। कैप्चा डालेंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, जो है ए स्टूडेंट जो है जिसका वो अभी यहाँ पे नामांकित नहीं है। ठीक है, यह जो है DiGi शक्ति पोर्टल पर Registered नहीं है।
DiGi शक्ति पोर्टल पर Registered होने के लिए अपने नोडल अधिकारी या अपने कॉलेज के एचओडी से, अपने ब्रांच के एचओडी से जाकर के तुरंत संपर्क करें। तब तक के लिए धन्यवाद।